Hello friends, तो आज मैं बात करने वाला हूं टाइटल के अकॉर्डिंग हेनरी कैविल की आई हुई काफी बड़ी BREAKING NEWS कह लो या फिर एक हिसाब से सैड न्यूज के बारे में, जिसे लेकर आपको भी अपडेट मिल गया होगा कि हेनरी कैविल अनफॉर्चुनेट विचर के यूनिवर्स को छोड़ रहे हैं। क्यों तो अगर उसकी सिंपल बात की जाए तो रिसेंटली हेनरी कैविल की तरफ से सुपरमैन की रिटर्न की ऑफिशियल अनाउंसमेंट की गई है, जिससे ये बात तो साफ हो जाती है कि उनका पूरा विजन फ्यूचर में किस कैरेक्टर पर फोकस करने का है। लेकिन इसी के साथ साथ कुछ और भी डिटेल्स जिसके बारे में आपको पता होनी चाहिए, उसी बारे में मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं। इसलिए अब शुरू करते हैं एक छोटे से इंट्रो के साथ, जिसके पहले हर बार की तरह बनती है मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट, जो कि है इस चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, नो डाउट कि हेनरी कैविल को एज ए Geralt देखना वो भी विचर जैसे यूनिवर्स में एक ड्रीम कम ट्रू है, क्योंकि इससे परफेक्ट कास्टिंग उनके अलावा इस रोल में दूसरे किसी भी एक्टर की नहीं हो सकती। लेकिन अब अनफॉर्चुनेट दो से तीन सीजन के बाद ये डील पूरी तरीके से खत्म हो गई है। इट मीन्स कि हमें हेनरी कैविल द विचर के सीजन थ्री में आखिरी बार नजर आएंगे, जिसके पीछे हो सकता है कि कुछ और लॉजिक लगाकर उनके कैरेक्टर को डायरेक्ट रिप्लेस ना करते हुए एक अच्छा सा जजमेंट दे दिया जाए। क्योंकि अब अगर देखा जाए तो असल में ये अनाउंसमेंट सीजन थ्री खत्म होने के बाद मिलनी चाहिए थी, जिसे पहले ही रिवील कर कर कहीं ना कहीं विचर्स की सीरीज के फैंस का दिल तो तोड़ा गया है। और हो सकता है कि इससे विचर के आने वाले यूनिवर्स को, जिसकी पूरी प्रिपरेशन नेटफ्लिक्स वालों की तरफ से की गई है, कहीं ना कहीं बहुत बड़ा लॉस भी झेलना पड़े, क्योंकि आफ्टर ऑल एक बहुत ही बड़ा नाम इस सीरीज से हट गया है। जिस पर बात करें हेनरी के स्टेटमेंट की, तो उन्होंने बस ऑफिशियली यही कंफर्म किया है कि वो Geralt के रोल को तीसरे सीजन में बहुत ही अच्छी तरीके से गुड बाय कर रहे हैं, जिस रोल को उन्होंने बहुत ही ईमानदारी से निभाया। और अब वो अपनी सॉर्ट यानी कि इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को किसी और को नहीं बल्कि क्रिस हेम्सवर्थ के छोटे भाई लियम हेम्सवर्थ को दे रहे हैं, जो अब इस रोल को किस तरीके से फिलफुल करते हैं, वेल उसका पता तो सीजन फोर को देखकर ही चलेगा, उससे पहले बिल्कुल भी नहीं। ऊपर से उनकी तरफ से भी एक्साइटमेंट का लेवल बहुत ही ज्यादा बढ़ा हुआ है और हाँ, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी, जिसमें जैसे कि मैंने कहा अब सब कुछ डिपेंड करता है विचर के सीजन थ्री पर कि उसमें इस कैरेक्टर का पैकअप किस तरीके से किया जा रहा है। तो ये तो हो गई सैड न्यूज। और अब अगर गुड न्यूज की बात की जाए तो डीसी फैंस के लिए अच्छी खबर यही है कि सुपरमैन का रोल और उसके पूरे यूनिवर्स को वो दिल से आगे बढ़ाना चाहते हैं, जिसकी शुरुआत अब हो सकता है कि इस सीरीज को छोड़ने की वजह से ऑफिशियली हो चुकी है। क्योंकि अगर देखा जाए तो कहीं ग्रेस की तरफ से अगर कंफर्मेशन निकल कर आती है तो उसके अकॉर्डिंग अब हेनरी टीवी के नहीं बल्कि बिग स्क्रीन के बड़े स्टार बने रहना चाहते हैं। क्योंकि अगर आपको याद नहीं तो मैं आपको याद दिला दूं कि हेनरी की नेटफ्लिक्स की डील में वो बैक टू बैक इसके चार सीजन को शूट करने वाले थे, यानी तीसरे और चौथे सीजन को। लेकिन अब ये डील कट गई है, जिसके बाद उन्हें ऑफिशियली कास्ट गाय रिची की अपकमिंग फिल्म, जिसमें वो हमें लीजा गोंजालिस के साथ में नजर आने वाले हैं और इसका title the mystery of urgentimentally warfare रखा गया है, जो कि क्लियरली वर्ल्ड वॉर टू की सिचुएशन में मॉडर्न ब्लैक ऑप्स कैसे बनी उसी पर फोकस करेगी। खैर, लेकिन यहाँ पर बात फिलहाल तो इस फिल्म की नहीं बल्कि हेनरी कैविल की चल रही है, जिनकी इस बड़ी फिल्म की डील को साइन करने का मतलब अगेन यही है जो मैंने बस आपको कुछ ही देर पहले समझाया है। लेकिन अगर देखा जाए तो उनके स्टारडम से विचर जैसी सीरीज भी बहुत ही अच्छा खासा चल रही थी, जिसे छोड़कर उनका डिसीजन अब कितना सही निकलता है कितना नहीं, उसका पता तो हमें डेफिनेटली सुपरमैन के बन रहे यूनिवर्स के साथ चल जाएगा, या फिर हो सकता है कि इससे रिलेटेड कई और भी ज्यादा अपडेट निकल कर आ जाए, जो कि अभी भी रिसेंटली रूमर के तौर पर सर्कुलेट हो रहा है। यानी कि इस पर एक और वीडियो बनती है सिर्फ और सिर्फ सुपरमैन के टॉपिक पर बात करते हुए, जो कि मैं बस आपको कुछ ही घंटों में दे दूंगा, क्योंकि अब इस वीडियो में मेरे अकॉर्डिंग इतना ही। मैं हूं अजीज, मिलूंगा आपसे जल्द से जल्द दूसरी किसी वीडियो में, हाँ किसी और फिल्म या फिर किसी और सीरीज के टॉपिक पर बात करते हुए। तब तक के लिए आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को भी इंजॉय कीजिए और टिल then bye.